दोस्तों अपने जीवन में तब तक कमाओ, जब तक कि हर महेंगी चीज सस्ती ना लगने लगे। दुनिया का सबसे मुश्किल काम है अपनों में अपनों को ढूंड लो। नदी के किनारी पर खरे रहने से नदी पार नहीं होती, उसे पार करने के लिए उसके अंदर जाना पड़ता है। जीवन में हमेशा इंतजार ही नहीं करना चाहिए, क्योंकि मेरे दोस्त सही बक्त कभी आता नहीं, उसे लाना पड़ता है। कसूर तो बहुत किये हैं जिंदगी में, पर सजा वहां मिली जहां बेकसूर थे। जीवन में जो लोग आप से दूर होना चाहते हैं, वो लोग सारा दोस हालात पर डाल देते हैं। जिंदगी एक मिनिट में नहीं बदलती, पर एक मिनिट सोच कर लिया गया फैसला आपकी प जितना इंसान खुद रुपियों के लिए गिरा लेता है। अकर जीवन में जंग अपनों से हो तो हार जाना चाहिए। क्योंकि जिन्दगी में कुछ रिष्टे बहुत अनमोल होते हैं। जो लोग अंदर से मर जाते हैं अक्सर वही दूसरों को जीना सिखाते हैं। हमें अपनी जिन्दगी जीतना सीखना चाहिए क्योंकि हम एक दिन मौत से तो हार ही जाएंगे। जब भी जीबन में मुश्किल गड़ी आती है तो कायर पीछे हड़ जाता है और मेहनती डट जाता है। ख्वाप तो सब मीठे देखे थे। ताजूब है आँखों का पानी खारा कैसे होगिया। किसी को उजार कर बसे तो क्या बसे और किसी को रुला कर हसे तो क्या हसे। जिंदगी में एक बात तो तै है कि तै कुछ भी नहीं है। रूँ से जुरे रिस्तों पर फरिस्तों के पहरे होते हैं। कोशिस करलो जीतना तोरने की यह और बे गहरे होते हैं। दिवारे मेरे संग रोती रही और लोग समझे कि मकान कच्चा है। खूब सूरत से वो पल था पर क्या करें वो गल था। मुझे इसलिए भी पसंद आते हैं सच बोलने वाले लोग क्योंकि वो खुद तूट जाते हैं। मगर किसी का दिल नहीं तोड़ते हैं। जब घाव से खूद नहीं निकले तो समझ लेना कि वह घाव किसी अपने ने दिया है। रिस्ते भी नौकरी की तरह हो गये हैं। आजकल बहतर आफर मिलते ही बदल जाते हैं। यह वो दौर है साहब, जब इनसान गिरे तो हसी निकल जाती है। और मोबाइल गिरे तो जान निकल जाती है। जीते जी कौन करता है कदर किसी की? यह तो मौत है जो इनसान को अनमोल बना देती है। संभल कर चल अए नादान यह इनसानों की बस्ती है। यहाँ लोग रब को भी धोका देते हैं। फिर तेरी क्या हस्ती है। गमांड और पेट जब यह दोनों बढ़ जाते हैं। तब इनसान चाह कर भी किसी को गले नहीं लगा सकता। जिन्दगी के सबसे करबे सबक अकसर मीठा भोलने बालों से ही सीखने को मिलते हैं। खुदगरजी की वस्ती में एहसास भी एक गुना है। जिसे तैरना सिखाओ वही डुवाने को तयार है। बड़ी अजीब सी कसमकस जिन्दगी में है। जूट बोलो तो रब नराज हो जाते हैं। गीता और कुरान कभी आपस में लड़ते नहीं हैं और इनके लिए वही लड़ते हैं जो इने कभी पढ़ते नहीं है। बेजान चीजों को बदनाम करने के तरीके कितने आसान होते हैं। लोग सुनते हैं बाते छुप छुप कर और कहते हैं कि दिवारों के भी कान होते हैं पैसा कहता है मैं रोज नए रिष्टे तो बना लेता हूँ मगर पुराने और सचे रिष्टे बिगार देता हूँ दोस्तों इनसान कभी भीड में नहीं खोता इनसान खोता तब है जब वो अकेला होता है बड़ी दुख की बात है इस दुनिया में कोई किसी का हमदर्द नहीं होता लास को समसान में रखकर अपने ही लोग पूछते हैं और कितना वक्त लगेगा अपने पैरों पर खड़े हुए मर जाना घुटने टेक कर जीने से कहीं बहतर है लोग चाहते हैं आप बहतर करें लेकिन वो कभी ये नहीं चाहते कि आप उनसे बहतर करें गलती नीम की नहीं होती कि वो कड़बा है खुदगर जी जीब की है कि उसे मीठा पसंद है अगर काम्या बनना है तो मंजिल पर नजर रखो दोस्त कवे के टोकने से बाज कभी रुका नहीं करते नीचे गिर के देखो कोई नहीं आएगा उठाने तुम्हे जरा तुम उठकर तो देखो सवाएंगे तुम्हे गिराने खुबसूरत चेहरा भी बुड़ा हो जाता है ताकतबर जिस्म भी एक दिन ढल जाता है ओधा और पद भी एक दिन खत्म हो जाता है लेकिन एक अच्छा इंसान हमेशा अच्छा ही रहता है अकाल अगर अनाज की हो तो मानम मरता है किन्तु अकाल अगर संसकारों की हो तो मानवता मरती है हर इंसान में कोई न कोई परतिवा जरूर होती है लेकिन अक्सर लोग इसे दूसरे जैसा बनने में नश्ट कर देते हैं